आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीकी से आलो की सबसी जो खाने में बहुत ही टेश्टी लगती है बिल्कुल दम आलो की तरह और जिसको बनाने में ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है तो आप दे एक बार चरू ट्राइ कीजिगा अगर आपको विडियो अच्छी लगे तो लाइक दाना शियर करना और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना तो चलिए फटा-फट बनानी शुरू करते हैं अलो की सबसी सबसे पहले हमने चुटी चुटी आलू ले ले लिए हैं इनको अच्छे से दो लिया है अब हम आलू बनाने शुरू करते हैं इधर बनीॡवी दो कटी होई तमाटल यह कटी प्याज और एग्जिली लेशन चुटी होई यह दो अधकी टुक्रे इनको पेश्ट बना अधी तयार कर लेंगे इस तरह के से पेश्ट परना कर तया करूँगे, अब यहां पर फॉक्त कर लेंगे उसको हलका सा गरम करेंगे, इसमें डालेंगे एक चमचा तेल, इस तेल को गरम होने देंगे, इस में डालेगे इस चमज जीरा, अब हम इसी मसाले में डालेगे, दो चमज दन्या, इस चमज छल्दी, दो चमज नमक, और आदी चमल, लाल मेच पॉड़ार, अब हम इसमें इसमें मसाले में डालेगे, अब इसमें डालेगे, इस सब्जी मसाला, एक छूटी चमज, देगी मिर्च, आदी चमज, और ये एक पीच ही, अब हम इसमें इस सभी मसालों को अच्छे से पकने देंगे, मसाला जो अच्छे से पक चुका है, कितना चल लाड़ा है मसाले का, अब हम इसमें आलू डाल देंगे, मसाले को हमें जब तक पकाना है, जब तक ये तेल न छोटी, अब हम इसमें इसमें ये आलू डाल देंगे, अच्छी से मिक्स बार देंगे इसको, अब हम इसमें पान डाल देंगे एक गिलास, अब इसका ढखकर लगा देंगे और दो सीडियाने तक इसको पकाएंगे अब हम कुकर को अन करेंगे कि दीखी कितने अच्छी आलू बनकर तैयार हुए हैं, अब हम इसमें अला दनी डालेंगे कर दो भालेंगे